जरा चेक करते हैं। बलरामपुर चीनी लेके आइए जरा, दो परसेंट ऊपर है बलरामपुर चीनी। आ, कुश एक बार जरा चेक करना। मैं स्विंग ट्रेडर हूं, मैं इसको होल्ड नहीं करूंगा बॉस, जब तक चल रहा है तब तक पकड़े रखूंगा बस।
सो, डिप्पी मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग uh, कर लें या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करें, फ्रेश पोजीशंस ना लें। 372 का इसका 20 डे मूविंग एवरेज का रेजिस्टेंस है जो शायद प्ले आउट हो जाएगा, तो फ्रेश पोजीशंस नहीं लेंगे, या तो प्रॉफिट बुकिंग कर लें या यहाँ पे आप 362 के करीब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के इसको होल्ड कर लें।
ठीक है, आ, तो बलरामपुर चीनी यहाँ पे फिलहाल होल्ड करने की राय आ रही है, पर एक बार आ, कुछ आप कुछ मेटल काउंटर्स भी देखिए, क्योंकि टाटा स्टील की हमने बात की थी, आ, सोनी का वहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं था, पर दो पीएसयू काउंटर्स नालको और SAIL, यहाँ पे भी एफएनओ में देखिए दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी है। क्या इस रीबाउंड में और इस तेज़ी में पार्टिसिपेट करना चाहिए?
सो, सृष्टि, पहले तो एक पॉइंट है कि मैं भी uh, कहीं ना कहीं you know Soni के पॉइंट से सहमत हूँ कि यहाँ पे वॉलेटिलिटी uh, बहुत ज़्यादा है। ये जो बाउंस आ रहे हैं ये more of technical in nature है, सस्टेनेबल बहुत ज़्यादा नहीं लग रहे। अब अगर मैं you know इन दोनों काउंटर्स की बात करूँ, आप SAIL को देखिए, 50 डे का मूविंग एवरेज रेजिस्टेंस जो है ये ले रहा है, you know lower highs का पैटर्न है। अगर हम you know पिछले कुछ एक दो महीने का फॉर्मेशन देखें तो, तो बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग अपमूव नहीं है। किसी ने निचले स्तरों पे लिया हो तो आप बिल्कुल ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बने रहें, बट बहुत ज़्यादा रन अवे ट्रेड यहाँ पे मुझे नहीं नजर आ रहा है। नालको भी सिमिलर स्ट्रक्चर, यहाँ पे एक बायस है पॉजिटिव जिसके साथ कंसोलिडेट, कंसोलिडेट कर रहा है आज, बट यहाँ पे भी कोई ब्रेकआउट के संकेत फिलहाल नहीं देखने मिल रहे हैं। 135, 137 के जोन का सपोर्ट है, तो एग्जिस्टिंग पोजीशन हो तो इन स्टॉप लॉसेस के साथ बने रहें। Fresh positions I don't suppose यहाँ पे कोई नया मोमेंटम ट्रिगर नजर आ रहा है जिससे हम कह सके कि यहाँ पे फ्रेश पोजीशन लेनी चाहिए।
दोनों ही एक्सपर्ट्स का मेटल पैक पे बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं है, पर इस बीच अगर हम देखें तो कोफोर्ज में गिरावट गहराती जा रही है। और आदित्य, एक बार आप लेवल्स बता दीजिए, क्योंकि यहाँ पे तीन परसेंट की गिरावट के साथ ये काउंटर की शुरुआत हुई थी, अभी साढ़े चार परसेंट की गिरावट है। जिनके पास ऑलरेडी है, ऑलरेडी है ये काउंटर, उनके लिए कोई स्टॉप लॉस जो कि सामने आ रहा हो?
ये, अ, मुझे लगता है कि स्टॉक को थोड़ा सा एक बार आप सेटल होने दीजिए, क्योंकि ओवरऑल टेक्नोलॉजी में ट्रेंड बहुत नेगेटिव नहीं है, बुलिश ट्रेंड है। तो अ, अगर फ्रेश एंट्री नहीं करी है तो मैं कहूँगा थोड़ा सा वेट करें, फ्रेश बाय आप कर सकते हैं। अगर स्टॉक छः हज़ार एक सौ ब्रेक करता है तब आप इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। स्टॉप लॉस तब आपको मेंटेन करना चाहिए फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड का, और टारगेट रहेगा छः हज़ार दो सौ का। और जिन्होंने ऑलरेडी स्टॉक में एंटर कर लिया, एक बार वेट करें, अगर स्टॉक 5700 ब्रेक करता है तो एग्जिट कर दें। अ, अगर 5700 एग्जिट नहीं करता है तो थोड़ा सा वेट करें। मुझे लगता है शॉर्ट टर्म वॉलेटिलिटी है, ये सेटल हो जाएगी और टेक्नोलॉजी स्टॉक्स में ओवरऑल आउटलुक पॉजिटिव है।
हाल यहाँ पे ट्रेड करने की राय नहीं आ रही है, पर गौरांग सर, जितने भी कैपिटल गुड्स स्टॉक्स हैं उनमें एक अच्छा मोमेंटम है, ब्रोकरेजेस का भी भरोसा है। साथ ही आज हम देखें तो फिर से A B B, L N T जैसे काउंटर्स तेज़ी दिखा रहे हैं। किसी को कैपिटल गुड्स स्पेस में फ्रेश एंट्री लेनी हो तो कौन सी रहेगी टॉप पिक और आपका क्या व्यू है ओवरऑल सेक्टर पे? जिस तरीके का हमने रनअप देखा है, क्या वो वैल्यूएशन कंफर्ट अभी भी है इनमें?
सृष्टि, कवरेज तो कैपिटल गुड्स इंजीनियरिंग में दिग्गज और मझौली कंपनियां दोनों पर है। एल एन टी से लेकर के एबीबी, सीमेंस, थर्मैक्स जैसी कंपनियां हैं। लेकिन अगर प्राथमिकता देनी हो इनमें से तो हमारा मानना है कि दो विकल्प देना चाहूंगा यहाँ पर। दिग्गजों में एल एन टी, जहां पर तीन हजार आठ सौ, चार हजार तक के लक्ष्यांक निर्धारित किए लंबी अवधि में, और मझौली कंपनी में एक कंपनी है Kec International. पिछले छह महीने साल भर में अगर आप ये कंपनी के ऑर्डर की बात करें तो बहुत सारे ऑर्डर्स Kec International को मिले हैं। चार अलग-अलग कारोबार है, मुख्य स्तंभ जो हमें कहते हैं, और वहां से निरंतर ऑर्डर बुक एग्जीक्यूशन को करते हुए इनकी आमदनी काफी अच्छी आती है। तो मझौली कंपनी में Kec International और दिग्गजों में एल एन टी, दो विकल्प होंगे।
केईसी और एलएनटी ये दो स्टॉक्स पर खरीदारी की सलाह गौरांग सर की तरफ से। आज हम देख रहे हैं कि पावर स्टॉक्स में अच्छा मोमेंटम है। S J V N, N H P C, Torrent Power, ये तमाम स्टॉक्स चल रहे हैं। तीन से पाँच परसेंट के आसपास की तेज़ी हम देख रहे हैं। कुछ कुछ फाइनेंस वाले शेयर भी चल रहे हैं। श्रीराम फाइनेंस में देख रहे हैं कि दो परसेंट के आसपास की मजबूती है। पेज इंडस्ट्रीज ब्रोकरेज के इस पर रिपोर्ट्स भी थी, दो परसेंट की तेज़ी यहाँ पर हमें आज देखने को मिल रही है। बीएचईएल पे जरा एक व्यू चाहेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हमने गिरावट देखी ऊपरी स्तरों से। बीएचईएल के शेयर में दो सौ, दो सौ दस की रेंज में शेयर आ गया था। बीएचईएल जरा आप आदित्य चेक कीजिए, क्या इसमें आपको रिवर्सल मजबूत वाला दिख रहा है? क्या इस पर भरोसा करें?
बाजार में रिवर्सल मजबूत तो आ, काफी कम काउंटर्स में है, क्योंकि ओवरऑल इंडेक्स का ट्रेंड जैसे ही बहुत स्ट्रांग बनेगा वैसे ही स्टॉक्स में भी स्ट्रेंथ आएगी, बट ओवरऑल इंडेक्स अभी साइडवेज चल रहा है, इसलिए आ, बहुत काउंटर्स में बहुत ज़्यादा शानदार स्ट्रेंथ नहीं है, बट अक्यूमुलेशन के साइन बिल्कुल है। तो आ, भेल में भी अक्यूमुलेशन के साइन दिखते हैं, ये सपोर्ट जोन है इसके लिए। तो आ, मेरी राय बुलिश रहेगी भेल पे। आ, इसको बाय किया जा सकता है 218 में और स्टॉप लॉस लगाना चाहिए आपको 200 का और टारगेट रहेंगे आपके लिए 236 से लेके 240।
ठीक है, 236 से लेकर 240 ये टारगेट है बीएचईएल के लिए। ऑटो स्टॉक्स में हम देख रहे हैं कि आज ठीक ठाक मोमेंटम है। एमएनएम में हमने एक डीप कट देखा था, बड़ी वाली गिरावट आई थी शुक्रवार के सत्र में, आज रिकवरी भी स्ट्रांग है, तीन परसेंट के आसपास की तेजी है। इसके अलावा बजाज ऑटो, टाटा मोटर्स में भी हम तेजी देख रहे हैं। सोनी, आपको अपेक्षाकृत कौन सा शेयर बेहतर लग रहा है ऑटो में, अगर कोई एक ट्रेड के लिए चुनना हो तो?
देखिए, ऑटो में अगर हम देखेंगे तो फिलहाल मारुति में ही स्ट्रेंथ है, काफी अच्छे सपोर्ट को अभी भी डिफेंड कर रहा है। 11,200 का एक उसका सपोर्ट है। जब तक वो ब्रेक नहीं करता है तब तक अच्छा है। आप थोड़ा सा भी कॉशियस रहिए because market he overall थोड़ा वीक नजर आ रहा है, बट अगर 11,200 को होल्ड करता है तो डेफिनेटली वहां से बाउंस करेगा टुवर्ड्स 11,800, 12,000 के लेवल्स भी टेस्ट कर सकता है। तो यही स्टॉक जो थोड़ा आउट परफॉर्म कर सकता है रेस्ट ऑफ द पीयर्स को, एंड यहाँ पे अभी स्ट्रेंथ अभी भी अच्छा लग रहा है।
आप ही सर कुछ बताइए दीजिए, आप बताइए लॉन्ग टर्म के लिए क्या खरीदना है, कोई आपका पसंदीदा शेयर एक या दो आप चाहें तो बता सकते हैं अभी।
तो अभिषेक, नतीजे बहुत जल्द शुरू हो जाएंगे, चौथी तिमाही के आना अगले महीने मेरे ख्याल से दूसरे हफ्ते से, और उसी विचारधारा को ध्यान में रखना है तो। और अभी अभी सरकारी बैंकों का भी काफी जिक्र हो रहा था, जिस प्रकार से हमने चाल देखी थी सरकारी बैंकों में और उसके बाद करेक्शन आते हुए, तो सरकारी बैंकों में हमारे देश की सर्वश्रेष्ठ और बड़ी bank State Bank of India, यहाँ पर खरीदारी की राय है। ये मैं बुनियादी तर्क के आधार पर कह रहा हूँ अभिषेक, तो दर्शकों को ये ध्यान में रखना चाहिए कि आपके पास जो निवेश की समय सीमा है वो लंबी होनी चाहिए और जितना लंबा समय आप निवेशित रहते हैं उतना बेहतर रहेगा। और अगर दूसरा विकल्प मुझे देखना हो तो हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में काफ़ी चर्चा रही थी। इंडियन होटल्स उसमें से एक ऐसी कंपनी है जो हमें काफ़ी लंबे समय से पसंद आ रही और मैनेजमेंट ने तीसरी तिमाही के नतीजों के बाद कुछ टिप्पणियां भी करी थी नए प्रॉपर्टीज के उद्घाटन करने की, और जिससे रूम ऑक्यूपेंसी तो बढ़ेगी ही, लेकिन जो टैरिफ्स है अभिषेक, वो हमें लग रहा है कि यहाँ से और भी 10-15% के ऊपर तरफ जा सकते हैं। इसके साथ साथ फूड, बेवरेजेस, बैंक्वेट्स वगैरह के जो इनकम होती है वो अलग से। तो दो विकल्प होगा, एक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और दूसरी है इंडियन होटल्स।
कोई भी फायर कर सकते हैं, एक्स वाई जेड, हाँ कुछ भी फायर कीजिए, सारे के सारे शेयर आज नीचे हैं। और हैरानी की बात यह है कि सभी में परसेंटेज तीन से चार परसेंट है। कोई भी फायर करो, Adani port, power, Ambuja, ACC, AWL, ATGL, Adani Greens, Adani Energies, सब में ऑलमोस्ट तीन तीन चार चार परसेंट का एक सीधा सीधा सा कट लगा हुआ है सभी में। ठीक, तो ये शेयर है अदानी एंटरप्राइजेस पे एक बार जरा व्यू पॉइंट लेते हैं। सोनी, एक बार आपका व्यू चाहिए, डैमेज ज़्यादा है, प्रॉब्लम है क्या कोई स्ट्रक्चरली, जरा चेक करना।
जी डिम्पी जी, यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो you know three thousand two nine eight zero पे एक सपोर्ट है। अगर ब्रेक करते हैं तो डेफिनेटली वहाँ पे थोड़ा सा आपको कॉशियस रहना पड़ेगा। ट्वेंटी एट हंड्रेड तक भी टेस्ट कर सकता है। बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ नजर नहीं आ रहा है। प्लस ओवरऑल मार्केट में भी ऐसे स्ट्रेंथ नहीं है कि जहाँ पे वो you know अपने आप को यहाँ पे संभाल पाए और you know towards thirty one hundred नजर आए। सो थोड़ा सा कॉशियस अप्रोच रखिए, थोड़ा सा वेट एंड वॉच कीजिए। अगर थ्री थाउजेंड के नीचे जाता है, टू नाइन एट जीरो भी ब्रेक करता है, तो वहां से आपको सेलिंग प्रेशर डेफिनेटली नजर आए।
ये कफोर्स तो आ ही गया है नीचे चार परसेंट, एक बार जरा ये भी दिखाइए। एक और शेयर है लिस्ट में जो धीरे धीरे खिसक रहा है, वो भी IT company है, उस शेयर का नाम है बी सॉफ्ट। एक बार खुश आप इसको चेक करेंगे, बी सॉफ्ट बिरला सॉफ्ट के नाम से कंपनी है, <clears throat> दो ढाई परसेंट ये भी नीचे है आज।
डिम्पी देखिए ओवरऑल स्पेस में ही हम प्रेशर देख रहे हैं, specially the mid cap names. हालांकि बी सॉफ्ट मुझे लग रहा है एक सपोर्ट जोन है इसका सेवन ट्वेंटी के करीब, जिसको रिस्पेक्ट करने की बिल्कुल कोशिश कर सकता है। फ्रेश you know short या लॉन्ग ना इनिशिएट करें। एक जोन है सेवन ट्वेंटी से लेके सेवन फिफ्टी का, उसके बीच में है, तो I think ये नो ट्रेड जोन रहेगा फिलहाल, इसको वेट एंड वॉच लिस्ट में रखें। अगर किसी की एग्जिस्टिंग शॉर्ट पोजीशन हो तब आप सेवन ट्वेंटी के टारगेट से इसमें बिल्कुल होल्ड रह सकते हैं, बट अदरवाइज इसमें फिलहाल कोई ट्रेड इनिशिएट ना करें।
ठीक है, तो इसमें भी कोई ट्रेड नहीं बनता। मिड कैप IT ने निराश किया है। देखिए IT ने एक दिन हमारा फेवर दिया था, जिस दिन हम आपके सामने बात रखें निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों इंजन को, डबल इंजन की सरकार चाहिए इस समय मार्केट के अंदर। अगर सिंगल इंजन की सरकार आ गई तब भी नहीं काम बनेगा। खैर ये बिरला सॉफ्टवेयर आपको रिकमेंडेशन मिल गया। गौरांग सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आज आपने टाइम निकाला, अच्छे से गाइड किया। और एक बार फिर से कह दूं, गौरांग सर ने पहले एक डिस्क्लोजर और दिया था पेज इंडस्ट्रीज़ के बारे में, वो बता भी रहे थे कि पहले नहीं था, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि नहीं बयालीस हज़ार पाँच सौ तक का उनकी बाय की कवरेज में है। गौरांग सर मैंने आपकी तरफ से फिर से रिपीट कर दिया, कोई और डिस्क्लोजर हो तो सर वो भी बता दो आप।
डिस्क्लोजर यही था, जब से प्रोडक्ट इस्तेमाल किया तब से एक इच्छा थी कि शेयर भी खरीदूं, लेकिन शेयर खरीद नहीं। <laughs>
<laughs> ठीक है गौरांग सर, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much, thank you, thank you very much. मेरे को ज़्यादा शब्द नहीं है बोलने के लिए, इसलिए मैं बोल नहीं पाऊंगा इस मैटर पे। आगे बढ़ते हैं, एक ऑप्शंस का ट्रेड आपको दिखाते हैं। ऑप्शंस का चैंपियन रत्नेश भाई जुड़ रहे हैं हमारे साथ, लेके आइए ऑप्शंस का चैंपियन। रत्नेश जी, मार्केट देख के तो ऐसा लग रहा है कि आप कॉल तो नहीं देने जा रहे हो, आप कोई पुट है, बताइए पुट कौन सी है?
गुड मॉर्निंग डिम्पी जी, सभी दर्शकों का बिल्कुल uh, सही केस है आपका।
Good morning sir.
थोड़ा सा पुट मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं इंडेक्स में प्रेशर जरूर थोड़ा सा भी रह सकता है। तो बाईस हजार का निफ्टी का पुट ही लेने की सलाह रहेगी मेरी एक सौ पचास रुपए के आसपास में, एक सौ दस रुपए का स्टॉप लॉस लगा के दो सौ बीस रुपए का टारगेट मुझे लगता है। लॉस भी बहुत बड़ा नहीं, इसमें दो हजार रुपए तक का लॉस और प्रॉफिट भी हो सकता है साढ़े तीन हजार रुपए तक का इसमें बन सकता है।
छोटा ही ट्रेड है सर ये आपका साढ़े तीन हज़ार दो हज़ार का एक्सपेरिमेंटल ट्रेड मेरे को लग रही है। आज ही आज में हो जाएगा ना सर फिर तो ये पूरा, या तो स्टॉप लॉस आज ही काट देगा या तो टारगेट आज ही दे देगा, चांसेस यही है ना सर, आज ही आज में खत्म हो जाएगा सौदा ये।
बिल्कुल आज ही आज ही के लिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल डिम्पी जी, आज ही के लिए है तो इसमें कुछ बहुत बड़ा वो नहीं है, मूवमेंट भी बड़े है अभी बाजार में, वोलेटिलिटी है, जिस हिसाब से मूवमेंट है तो आज ही इसमें हो जाएगा जो भी होना है।
ठीक है जी, आप रिजिड लगाना अपना स्टॉप लॉस और टारगेट 150 में मिलेगा, 220 का टारगेट। सौदा पंच करते समय आपको ना एक ट्रेड मिलता है, एक विंडो मिलती है जिसमें टारगेट और स्टॉप लॉस भी आप एक ही साथ डाल सकते हो, तो वो भी आप डालना चाहो ना उसी का इस्तेमाल करो। सबके ब्रोकिंग में अलग अलग होगा, नहीं तो ब्रोकर से पूछ लेना कि मैं सौदा पंच कर रहा हूँ, मैं उसी समय अपना टारगेट और स्टॉप लॉस भी डालना चाहता हूँ, ये फैसिलिटीज़ भी है, तो आप यही डाल दो आज। और इसमें एक दो लॉट ही काम करो, ज़्यादा मत करो। ये सिर्फ एक लैब टेस्टिंग वाला एक ट्रेड है ये जो आज सर ने आपको दिया है रत्नेश जी ने। तो 3500 का आपका प्रॉफिट होगा या तो 2000 आप गेम छोड़ के जाओगे आज। ये कुछ कुछ आज का स्विंग ट्रेड का आपको एक मोमेंटम दिया पुट की तरफ में। ठीक है Ratnesh sir, thank you very much आज का ट्रेड बताने के लिए। एक बार आदित्य के पास आ जाते हैं जरा।